हेलो दोस्तों, मैं हूं Randhir Sengar और आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Singham Again और bhoolbhulaiyaa 3 में किसने बाजी मारी boxoffice के रिपोर्ट के हिसाब से। दोस्तों उसके साथ एक और चीज़ मैं बताऊंगा आप लोगों को कि जो एडवांस बुकिंग का collection हुआ था दोनों मूवी का, उसके ऊपर कौन सा मूवी जो है बाजी मार रहा था। लेकिन इसमें एक और चीज़ बताने का प्रयास करूंगा कि जो फिल्म क्रिटिक्स हैं या जो कि आंकड़ा देते हैं एडवांस बुकिंग का या boxoffice collection का, उन लोगों के जो आंकड़े हैं कहाँ गलत है और जो आंकड़े उन्होंने दिया था उसमें कितना बड़ा बोल सकते हैं कि झोल है, ये मैं बताने का प्रयास करूंगा। तो आज के वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, दोस्तों के साथ, सगे संबंधियों के साथ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करते रहें। तो दोस्तों जो दो पिक्चरें थी, जो Singham Again जिसकी एडवांस बुकिंग है उस पर पहले चर्चा कर लेते हैं और boxoffice collection के बारे में। फिल्म दुनिया के बहुत बड़े क्रिटिक्स हैं, काफ़ी उनका नाम है। उन्होंने जब एडवांस बुकिंग दिया था Singham Again का तो उन्होंने कुछ क-, 15 करोड़ के बताया था, लेकिन जब उनकी boxoffice collection का एस्टीमेट जो प्रेडिक्शन आया था वो सिर्फ 6 करोड़। दोस्तों मैं उस स्क्रीन शॉट लेना भूल गया उसका, नहीं तो ये शेयर जरूर करता। ये मे-, मतलब मेरे से गलती हो गई। मैं तभी मेरे को लगा था क्योंकि दिवाली का चल रहा था, उसमें कोई दोस्त आ गया, तो जब मैं इस पे स्टडी कर रहा था तब मेरे दिमाग से या बोल सकते हैं कि छूट गया। लेकिन अभी भी आप आ जाएंगे तो उस क्रिटिक्स को देखेंगे कि अब वो एस्टीमेट क्या दे रहे हैं। तो सबसे पहले बता देते हैं कि Singham Again का एडवांस बुकिंग क्या हुआ था। 15 करोड़ और 70 लाख रुपए का एडवांस बुकिंग हुआ था। हम लोग अब कोई बोल सकता है उनके जो रिपोर्ट्स को पढ़ते हैं, काफ़ी फिल्मी दुनिया के लोग भी फॉलो करते हैं ऐसे क्रिटिक्स को, तो लोग बोल सकते हैं हम लोग कोई थोड़ा सा फंबल कर दे या कोई चीज़ गलत हो जाए तो उसके कमेंट्स में तरह तरह के लोग भर भर के कमेंट्स करने लगते हैं, उल्टा सीधा बोलने लगते हैं। फंबल इंसान से उनसे भी हो सकता है कि 6 करोड़ बोल दिया होगा, लिख दिया होगा, तो उनसे भी हो सकता है उन्होंने एक सिंपल सा आइडिया है कि 15 करोड़ का अगर एडवांस बुकिंग होता तो 6 करोड़ के boxoffice collection कैसे होगा, लेकिन उनके पेज पे ऐसा था तो उन्होंने 6 करोड़ बताया था, जिसमें मैं बताया टिकट बिका था 5,12,545 और स्क्रीन मिला था तेरह हजार छह सौ, छह सौ नब्बे। उसके बाद इसका जो boxoffice collection जो एस्टिमेट अभी तक है तो पै-, 40 से 45 करोड़ के बीच में पहले दिन कमाएगी। तीन सौ साढ़े तीन सौ करोड़ की बजट है मूवी की और रिव्यू भी मिला जुला है मूवी का। कई लोगों को पसंद आ रही है, कई लोग बोले कि जो जो इंटरवल के बाद का जो है उसमें ज़्यादा मज़ा है। मैंने पिक्चर देखी नहीं है तो मैं ऐसे रिव्यू पढ़ा हूँ तो मिक्स रिव्यू है। किसी ने सारे तरफ से ये नहीं बोला था बहुत अच्छी मूवी है, किसी ने बहुत नहीं बोला जी बहुत ख़राब मूवी है। हाँ, ज़्यादातर लोगों ने बोला कि इंटरवल के बाद फिल्म में काफ़ी जान है, मतलब उसमें ज़्यादा मज़ा आता है। और एक बोल सकते हैं कि एक उसमें अब तो आने भी लगा है कि ये नहीं बोल सकता कि स्पॉइलर है कि उसमें चुलबुल पांडे की भी एंट्री है, सरप्राइज एंट्री है, जो पहले से आ रहा था कि शायद सलमान खान की एकदम एंट्री होगी। तो अब मैं बोल सकता हूँ कि काफ़ी मीडिया में भी चल रहा है। अब आते हैं bhoolbhulaiyaa 3 का। bhoolbhulaiyaa 3 का जो boxoffice का collection है उसके पहले एडवांस बुकिंग बता दे कि एडवांस बुकिंग 17 करोड़ और 12 लाख रुपए का था। 5,54,344 टिकट बिके थे और करीब करीब इसको स्क्रीन मिला 9,901। तो इस हिसाब से इसका जो प्रेडिक्शन है 35 करोड़ और 50 लाख के आसपास का इसका प्रेडिक्शन है। जो bhoolbhulaiyaa 3 का जो ऑफिशियल collection वो आ गया है 36 करोड़ और 60 लाख रुपया, लेकिन अभी तक singham again का जो ऑफिशियल collection नहीं आया है। तो लेकिन जो उसके जो टिकट सेलिंग है, जो उसका एडवांस बुकिंग है, उससे ये आइडिया लगा सकते हैं कि मूवी का जो collection है वो 40 करोड़ से ऊपर होगा। तो अभी तक जो दिखने में दिख रहा है कि ऐसा लग रहा है कि जब तक, लेकिन जब तक ऑफिशियल आंकड़ा नहीं आएगा तब तक पता नहीं चलेगा, लेकिन एस्टीमेट आंकड़ा से लग रहा है कि singham again को एक एज है, वो ज़्यादा मूवी इससे ज़्यादा इनकम। लेकिन इसके साथ ही एक और चीज़ है कि जो bhoolbhulaiyaa 3 या singham again जो भी मूवी है, दोनों का जो रिव्यू है वो मिक्स्ड है। कई लोग जो bhoolbhulaiyaa 3 के बारे में जो बोल रहे हैं, कई लोग ऐसा बोल रहे हैं कि जो akshaykumar की मूवी थी पहले वाला भूल भुलैया वो ज़्यादा बेटर थी, उसके बाद का जो भी आया वो उतना मतलब इम्प्रेसिव नहीं है। हाँ, ये ज़रूर है कि लोग बोल बोले bhoolbhulaiyaa 3 जो है वो भी अच्छी मूवी है, तो इसलिए बोल सकते हैं कि काफ़ी लोगों ने, अगर देखा जाए तो तरण आदर्श ने काफ़ी बढ़ाई किया इस मूवी का। तो सबका अपना अपना बोल सकते हैं कि collection है, लेकिन ऑफिशियल आंकड़ा होने के बाद मैं ऐसा एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा कि उसका ऑक्यूपेंसी क्या था, उसके जो डे के हिसाब से, और उसके बाद उसके हम करेंगे कि दूसरे दिन में, पहले दिन में क्या कमा सकता है, दूसरे दिन का एडवांस बुकिंग क्या होगा, तो उस हिसाब से हम इस मूवी को देख सकते हैं कि मूवी कौन आगे अपना बजट को निकाल सकती है। ऑब्वियसली सिंघम जो अगेन है उसका बजट ज़्यादा है, bhoolbhulaiyaa 3 का कम है, तो bhoolbhulaiyaa 3 को कम स्ट्रगल करना है और singham again को ज़्यादा स्ट्रगल करना है अपने बजट को निकाल के वो हिट होने में। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। फिर मिलेंगे ऐसे ही किसी वीडियो में। आज के अंक में इतना ही।